अगर आपने इस ट्रिक को फॉलो कर लिया ना, you guys definitely get a collaboration. हर कोई ब्रांड आपको collaboration के लिए अप्रोच करेगा ही अगर आपने इस ट्रिक को फॉलो कर लिया जो मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। Hello guys, welcome and welcome back to my channel. This is me Damini and I all welcomes you to my YouTube channel. आज की मैं इस वीडियो में आप लोगों से ऐसी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ जो आपके काफ़ी काम आ सकती है, जिससे आप अपने जो भी ब्रांड के COLLABORATIONS लेना चाहते हैं वो आप लोग डेफिनेटली ले सकेंगे। और वो कैसे ले सकेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगी एक एक चीज़ डिटेल में, ठीक है ना। तो रहिएगा। चलिए, तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों से बात करूँगी कि COLLABORATIONS होते कैसे हैं और कौन कौन से टाइप के COLLABORATIONS होते हैं, ठीक है। COLLABORATIONS जनरली क्या होता है कि कोई भी ब्रांड आपको अप्रोच करेगा, हमारे पर्टिकुलर प्रोडक्ट का आप एडवर्टाइजमेंट कर दीजिए, उसको खरीद सकें, राइट। तो आप उनके ब्रांड के बारे में, आप उनके जो भी जैसे कॉस्मेटिक्स हैं या फिर कपड़े हैं उनके बारे में आप अपना रिव्यू देंगे और लोग आपकी रिव्यूज़ देख के उसको परचेस करेंगे और उनकी सेल्स इंक्रीज़ होगी और आपका भी काम हो जाएगा। तो वो ऐसे अप्रोच करते हैं, ठीक है ना। और COLLABORATIONS होते कितने टाइप के हैं, तो COLLABORATIONS दो टाइप के होते हैं। पहला तो होता है पेड, ठीक है ना, और दूसरा होता है बार्टर। तो सबसे पहले मैं आपको बार्टर के बारे में बताती हूँ, फिर मैं आपको पेड का पूरा इन्फॉर्मेशन दूंगी। देखो, बार्टर COLLABORATIONS क्या होते हैं ना कि आपका जो भी आप जिसी भी ब्रांड से आप you know collaboration करेंगे तो वो आपको बोलेंगे कि हम आपको बार्टर पर collab करना चाहेंगे। बार्टर सिस्टम जनरली क्या होता है ना कि वो आपको कोई भी चीज़ देंगे या आ, मतलब जिस भी रिलेटेड उनका ब्रांड होगा, चाहे वो कपड़े हो, चाहे वो कॉस्मेटिक्स हो या अदर थिंग्स हो, तो वो बोलेंगे कि हम आपको पर्टिकुलर ये चीज़ दे रहे हैं, आपको इसके बारे में रिव्यू करना है एंड हम जो ये लिंक्स बता रहे हैं आपको ये लिंक शेयर करनी है ताकि लोगों को अगर ख़रीदना है तो वो सीधे हमारी you know link को क्लिक करके वेबसाइट से ऑर्डर कर सके। तो इस तरीके से ब्रांड मतलब आपको चीज़ें देगा, बदले में आपको उनके लिए सिर्फ वीडियो बनानी है, ना ही वो लोग आपसे कोई चार्ज लेंगे, ना ही आपको कोई चार्ज देंगे, ठीक है। तो ये होता है बार्टर COLLABORATION कि वो आपको कुछ देंगे, उसके बदले आपको उनके लिए वीडियो बनानी है। तो ये हो गया बार्टर COLLABORATION, ठीक है ना। और दूसरा होता है paid collaboration. तो paid collaboration में सिंपली सी कि वो आपको जो है कोई भी जो उनका ब्रांड की जो भी चीज़ होगी ना वो आपको देंगे, उसके बदले आप वीडियो बनाएंगे और वो वीडियो का आपको वो लोग पेमेंट भी देंगे। तो वो होता है paid collaboration, ठीक है ना, कि आप वीडियो बनाएंगे तो उसका जो भी चार्ज होगा वो आपको देंगे, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब मैं ये बताती हूँ कि पेड और बार्टर ये दोनों COLLABORATIONS मिलते कैसे हैं।
तो देखो बार्टर collaborations जनरली क्या होता है ना कि सबसे पहले हमको बार्टर collaborations ही मिलते हैं। बहुत जो भी BRANDS होते हैं ना मोस्टली अप्रोच करते हैं कि हम बार्टर पर ही जो है टाई अप करें, क्योंकि वो उनके लिए ज़्यादा अच्छा होता है, एडवांटेज भी होता है। एंड paid collaborations मोस्टली देखो गाइज जब मिलते हैं जब हमारा चैनल काफ़ी अच्छे रन में हो और काफ़ी अच्छे व्यूज़ आते हों, उनके SUBSCRIBERS भी अच्छे हो और इंगेजमेंट अच्छी बनी हो, तो paid collaborations मिलते हैं। लेकिन for a very after a very long time, you know, काफ़ी लंबे समय के बाद आपको paid collaborations मिलना चालू होते हैं। अगर आपको एक बार collaborations मिलने लगेंगे ना तो धीरे धीरे आप खुद ही उनको अप्रोच कर सकते हैं कि नहीं हम लोग बार्टर नहीं, हम लोग पेड करना चाहते हैं, ठीक है। तो बार्टर collaborations अगर आपको मिलते हैं तो मैं तो आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि आपको ले लेना चाहिए, ठीक है ना। अगर आप लोगों को पहली बार कोई collaboration मिल रहा है और आपसे सामने वाला बोल रहा है कि हम बार्टर पर ही आपसे टाई अप करना चाहते हैं, तो आप लोग कर लीजिए, क्योंकि ये एक्चुअल में एक सही तरीका है। आपको जैसा भी आ, उनके संग टाई अप करने को मिल रहा है आप लोग कीजिए, इससे आपको नॉलेज भी मिलेगी और एज पर एज आपको क्या है कि चीज़ें समझ में भी आने लगेंगी, लोगों के संग डील करना भी आने लगेगा और एक समय के बाद आप लोग खुद अपना चार्ज फिक्स करने लगेंगे कि हम लोग पर्टिकुलर इस वीडियो के लिए इतनी लंबी वीडियो या फिर इतने प्रोडक्ट्स हैं तो हम इतना चार्ज लेंगे, ठीक है। चार्ज आप अपने अकॉर्डिंग you know decide कर सकते हैं और फिर उसके बाद वो लोग भी you know bargaining करेंगे कि नहीं हम इतना नहीं हम इतना देंगे, तो इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग जो है पेड्स ऑफ बार्टर collaborations की डील कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई होगी। सी अब मैं आपको बताती हूँ कि जो collaborations हैं वो मिलते कैसे हैं। आपने काफ़ी सारी वीडियोस देखी होंगी जिसमें ना ये चीज़ बोलते हैं कि आ, आपके इतने थाउजेंड्स ऑफ SUBSCRIBERS होने चाहिए या लैक्स ऑफ व्यूज़ होने चाहिए या फिर इतने सारी you know engagement होनी चाहिए। तो देखो मैं ये बोलूँगी कि ऐसा ज़रूरी बिल्कुल नहीं है कि अगर आपके जब तक you know हज़ार से ऊपर या लाख से ऊपर SUBSCRIBERS नहीं होंगे तब तक आपको कोई ब्रांड अप्रोच नहीं करेगा या collaboration के लिए नहीं बोलेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये मैं आप लोगों की चीज़ जो है ना सबसे ज़्यादा मैं पहले क्लियर कर देती हूँ, क्योंकि आप लोग मेरे चैनल पर देख सकते हैं मेरे SUBSCRIBERS कितने हैं, बहुत ही लेस अमाउंट में मेरे SUBSCRIBERS हैं। तो इन लेस अमाउंट में मुझे आप लोग बिलीव नहीं करोगे, मैं तीन collaborations कर चुकी हूँ और तब मेरे SUBSCRIBERS पता है कितने थे? मेरे SUBSCRIBERS 200 के अराउंड थे। इवन I guess कि मेरे 200 कंप्लीट भी नहीं हुए थे तब मुझे collaboration मिल गए थे। अब आप लोग ये सोचेंगे कि मुझे collaboration मिले कैसे, ठीक है। तो एक्चुअली क्या हुआ था कि मैंने एक वीडियो बनाई थी, तो वो वीडियो मेरी जो थी उस वक्त मैं ये बोलूँगी कि एक महीने तक ना उस पर कोई व्यूज़ ही नहीं आए थे, ये कह लो अराउंड सौ डेढ़ सौ व्यूज़ आए होंगे। बट मेरा काम था कि मैं तो यार नहीं हूँ तो मुझे तो वीडियोज़ बनानी है, व्यूज़ अपने आप एक ना एक दिन आएंगे ही। तो ये सोच के मैंने वीडियो अपने अपलोड कर दी थी और एक महीने बाद सडनली उसमें ना व्यूज़ आना स्टार्ट हो गए। लोग कमेंट करके क्वेश्चंस करने लगे कि आ, ये कितना मतलब क्या प्राइस है, क्या साइज़, इस तरीके के क्वेश्चंस जो होते हैं ना कमेंट्स मेरे भरने लगे।
और उसके बाद ऑल ऑफ चेंज मैंने देखा कि उस पर व्यूज़ आना काफ़ी स्पीड में बढ़ गए हैं एंड I guess एक वीक के अंदर ना उस वीडियो पर मेरे पर्टिकुलर ट्वेल्व थाउजेंड प्लस व्यूज़ हो गए थे। और उस वक्त मतलब मुझे ये इतना नहीं पता था कि मतलब you know ये वायरल ऐसे ही होते हैं या इसके बाद क्या प्रोसीजर होता है। तो वन डे मैं वर्कआउट करके जस्ट मॉर्निंग में अपना फ़ोन चेक कर रही थी तो मेरे पास मेल आया एक ब्रांड का कि we would like to collaborate with you और हमने आपकी वीडियोस देखी हैं, आपकी व्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं और एंगेजमेंट पर्पस भी काफ़ी अच्छा है ऑडियंस के साथ, तो हम लोग आपके संग collaborate करना चाहते हैं। तो फिर मैंने उनसे काफ़ी you know अपने जो भी क्वेश्चंस मेरे माइंड में थे ना सारे मैंने क्लियर करे, सारी चीज़ें मैंने अच्छे से उनसे पूछी और उन्होंने बहुत अच्छे से मुझे सारे के सारे आंसर्स दिए, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा। तो उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि ठीक है मैं collaborate करूँगी। तो फिर उसके बाद उन्होंने मुझसे बोला कि we would like to collaborate as a barter. तो मैंने कहा ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग बार्टर पर collaborate कर लेंगे। तो उन्होंने मुझे कुछ प्रोडक्ट्स दिए थे, तो उन्होंने बोला कि मैम आपको पर्टिकुलर इन प्रोडक्ट्स का जो है you know video बनाना है, आप शॉर्ट बना सकते हो, लॉन्ग वीडियो बना सकते हो, पर्टिकुलर उस पर वीडियो बना सकते हो, या फिर अगर आप व्लॉग्स बनाते हैं या फिर हॉल बनाते हैं, कोई भी वीडियोज़ बनाते हैं तो उसमें हमारे प्रोडक्ट को आपको मैंशन करना है। इस तरीके से आप किसी भी एंगल में वीडियो बना सकते हैं। तो मैंने कहा ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर उन्होंने मुझे प्रोडक्ट्स भेजे और फिर मैंने उनका वीडियो बना दिया। तो उनको मेरे वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था, उनको मेरी कंटेंट क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी थी। तो उन्होंने मुझे सेकंड टाइम फिर से मेल करके अप्रोच किया कि हमारा एक और you know campaign है, तो हम लोग चाहते हैं कि आप उसके लिए भी हमारे संग collaborate करें और हमारे लिए वीडियो बनाएं। तो I was like कि ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे भी देखो मुझे क्या था कि मुझे तो वैसे भी अपने you know experience चाहिए था मुझे इन चीज़ों का, तो मैंने कहा ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है, I would like to collaborate with you. तो उसके बाद उन्होंने अपने दूसरे टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स मुझे भेजे, फिर मैंने उनका वीडियो बनाया और हम इस तरीके से मेरा collaboration पहला हुआ उनके साथ, यानी दो collaboration उस ब्रांड के साथ हुए। और अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप मेरी वीडियोस में देख सकते हैं, collaboration की वीडियोस हैं मेरी और मैं आपको लिंक भी दे दूंगी, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ समय बाद उसमें व्यूज़ और बढ़ने लगे, तो I was like कि यार मैं एक बार ट्राई करती हूँ अपनी तरफ से अप्रोच करने के लिए कि मे बी शायद कोई collaborate करना चाहे। तो मैंने काफ़ी BRANDS को you know mail भी किया, इंस्टाग्राम पे you know DMs भी किए, तो उनमें से एक दो ने मुझे रिप्लाई भी दिया और फिर मुझे एक collaboration और मिला, कॉस्मेटिक BRANDS का था वो भी। तो वो मैंने उनसे बात करी पूरी, तो उन्होंने भी मुझे बोला कि we would like to collaborate with you but as a barter. तो उन्होंने कहा ओके नो प्रॉब्लम मैम, मैं बार्टर के लिए प्रॉब्लम नहीं है मुझे। तो उन्होंने मुझे प्रोडक्ट्स भेजे, मैंने उनकी वीडियो बनाई, तो उन्हें भी मेरी क्वालिटी कंटेंट काफ़ी ज़्यादा सॉरी कंटेंट क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी। तो इस तरीके से मुझे तीन जो है ना collaborations मिले एट दैट टाइम. मुझ पे मेरे पास काफ़ी ज़्यादा collaborations के मेल आए थे, मैंने उनको जब किया था तो उनके फॉरवर्ड मेल्स आए थे, तो उनकी ये था कि आप हमारे लिए वीडियोस बना दीजिए एंड उसके बाद आ, हम आपको you know रीइम्बर्स कर देंगे, आप मतलब अपने पैसों से हमारा प्रोडक्ट खरीद लीजिए और फिर हम आप जब वीडियो बना देंगे तो हम आपको पैसे दे देंगे। तो वो चीज़ मुझे पसंद नहीं आई थी, तो इसलिए मैंने उन लोगों को मना कर दिया था। काफ़ी अच्छा बड़ा ब्रांड था, इसलिए फिर मैंने उनको मना ही किया क्योंकि मैं अपनी तरफ से you know risk नहीं ले सकती इन चीज़ों में। तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी कि आप उनसे बात करिए, वो लोग आप लोगों को डेफिनेटली मेल करेंगे। अगर आपकी you know रीच अच्छी है, ऑडियंस इंगेजमेंट अच्छी है ना, तो आप लोग उनसे डील करेंगे ना, तो आप लोगों को अच्छी खासी ब्रांड collaboration मिल पाएगी, ठीक है ना। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें थी जो मैं आप लोगों के संग शेयर कर रही हूँ, which is my personal you know experience जो मेरा रहा है। जो लोग ये बोलते हैं कि इतने SUBSCRIBERS, इतने व्यूज़, तो ये सारी मिथ्स मैंने क्लियर करी हैं क्योंकि मुझे मिला है एंड इस चीज़ का मैं आपको प्रूफ मेरी वीडियोज़ में दे रही हूँ कि मैंने उन लोगों के लिए वीडियो बनाई है। That's it. तो ये मेरी वीडियो में था जो आप लोगों के संग मैंने चीज़ें शेयर की है। एंड तो मैं अपनी नेक्स्ट जो मैं वीडियो इसका सेकंड पार्ट में मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि आप लोगों को कैसे ब्रांड को अप्रोच करना है और, और कौन-कौन सी ऐसी you know platforms हैं जहाँ से आप collaborations ले सकते हो और एक जेन्युइन collaboration होगा, कोई फेक collaborations नहीं होते, तो वो कैसे मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। That's it for today. And अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and you don't forget to press the bell icon ताकि मेरे सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सकें। सो या बने रहिए मेरे चैनल पर, मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में। Till then take care, bye bye.